दुनिया की सबसे बेस्ट कमांडो कौन है आपको जानके प्राउड फिल होगा मार्कोस यामेरिन कमांडो फोर्स भारतिय नौसेना की एस्पेसल उपरेशन फोर्स की यूनिट है जिसे किसी भी हाड या एस्पेसल उपरेशन के लिए बुलाया जाता है मारतिय नौ सेना की इस इस्प्रिसर यूनीट की अस्थापना फरवरी 1987 में अतंकवादियों तथा समुन्री रिटेरों को मार गिराने के लिए किया गया था मारतिय नौ सेना में मार्कोस कमांडो बनना बहुत मुश्किल है कहा जाता है कि सेना के 1000 सेनुकों में से कोई एक ही मार्कोस बन पाता है मार्कोस बनने के बाद 3 साल होती है नर्क जैसी ट्रेनिंग इस ट्रेनिंग में पुरी नीन नहीं लेने दी जाती और कांदे पे 25 किलो भाड़ लेकर कीचर में घुसकर एक किलोमीटर की दौर लगानी पड़ती है ये तो बस सुरुवात है इन्हें सेक्रों अगनी पर एक्षाओ से गुजरना पड़ता है बहुत तो दूसरे दिन ही ट्रेनिंग छोड़ कर भाग जाते है और जो ठिके रहते है दिल संकल्प के साथ खोल पशीना पानी की तरह देश पर मन मितने के लिए बहाते रहते है तब जाके पैदा होते कहीं भारत के ये सेर जिने हम मार्कोस कहते है